हलो फ्रेंट्स में मिनाक्षी स्वागत करती हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल में आज में लेकर आई हूं आपके लिए नया नेक डिजाइन जो की बनाने में बहुत ही पैसिक है यह आपकी स्टीचिंग की स्कील को इंप्रू करेंगी सबसे पहले मैंने कैन्वास लिया ह मैं नेक का विद्ध लगा रही हूं है तुहेंडा हाफ इंच यह दिखेब लेंथ नेक की लेंथ सेवन ही चिलूँगी डिजाइन को स्केच करेंगे हूं इभाई डिजाइन ही स्केच हो गई है मैं कट कर रही हूं दीखेब माई डिजाइन कट हो गई है कैन्वास पर हमने डिजाइन कट कर रही है भी दीखेब अभी कपड़ा लेंगी कपड़ पर स्टिच करेंगे इसको पहले कैन्वस को कि अगे केच कर रही हूं कपड़े पर कैन्वास को यह मारा स्टिच हो गया है कपड़े पर इस एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करेंगे फी शोड़ के जो फी रखा यह उसको स्टिच करेंगे यह दिखिये में कॉर्णर स्टिच कर रही हूं इसको फॉल्डिंग कर रही हूं यह मेरा फॉल्डिंग हो गया है अब हम इसको बीच में से कट करेंगे यह में दोनों साइड कट का निशान रगा के रखाएं खालका सा लेफ्ट आइंड इस्टिच करेंगे जिसी की नेक बनाने में कोई प्रब्लम नहीं होगा अब राइट साइड से इस्टिच करेंगे कि बिल्पूर अच्छे से बैठा हुआ है बैठ नेक्र करेंगे के साइड में नहीं हुआ है नारन एक लेफ्टन साइड स्टिच करने से देखे कितना अच्छे से बैठा है और इसको कट करेंगे अब हलका हलका कट लगाएंगे यह कटे स्टिचेंग अपनी जो हो रही है वह कट नहीं होना चाहिए कट थूरा ध्यान से लगाना है इस कट को करेंगे करेंगे यह क्रोस कटिंग कर रही हो मैं देखेंगे क्रोस कटिंग के लिए मैंने कटिंग किया है इनको जोइन करेंगे वी शिप बनते वे इनको जोइन करना है देखेंगे अभी देखेंगे अच्छे से हो गया यह पाइपन लगाएंगे तो इनको कपड़ की बीच में फॉल्ड किया है थ्रेड को इनको कपड़ की बीच में त्रेड रखा हुआ है अच्छे से और कपड़ को मैंने फॉल्ड करके लिया है कपड़ को फॉल्ड करके उसके अंदर बीच में त्रेड रखेंगे पाइपन लगा रही है यह लिए निदी के कॉर्ण पर कैसे फॉल्ड किया है इंदर को पाइपन लगातेस हमें हमेँ थोड़ा थोड़ा स्टिच करना होता है क्योंकि जिससे पाइपन अच्छे से बट़ जाएगी contain कि sûr फ cheap दिए अंदर इस्टिच करेंगे कर देखे कपड़ी के बीच में थ्रेट रखा है निचे कैसे बीच में थ्रेट रख रही हूं किस्टीच कर रही हूं कि कि अभी कि पॉई कशी कि अभी केमरे पएपे निलगे हैं अभी आपिर जीच कर ना है कि जो दोरी वाले डिसाइन आप रही है बैठेगा तो इसको इस्टिच करेंगे वन बुप छोड़के इसको इस्टिच करते हैं यह देखे में एक बुप छोड़के फिर इस्टिच कर रही हूं हमारे इसको इस्टिच कम्प्रीट होगे है इसको एक तार्ज से में निकाल रही हूं दोरी को तार्ज से ही सीरा कर रही हूं देखें बहुत इजी है है यह हमारी डोरी बन गई है अब हम इसको इस्टिच करेंगे टॉप पर तो अब दोरी इसको अब आधा है यह जितना डोरी का विच है उतना ही विच मेने नेक में विच होड़ा है वाइट कलर टॉप का अबर से नेक खाला देखेंगे जी कौने है वहां पर फोर्ड करके इसको लेना है और अब इसको अब कर देखेंगे में कौने को भी पॉल कर रहे हैं अच्छा से ने पॉल करने के लिच को बादोशने की साउवड़ा इक अवाभ, कर देखेंगे विच हैंक लिह जब एा हैं झाटम में धिव वीस यह देखिए थोड़ा दीले दीले स्टेच करना है इसको यह देखिए पालने पर मैंने फॉल किया रहा है यह मारा इसको फ्रस्ट इस्टिश कंप्लेट हो गया है वान इस्टिश हो लगाएंगे यह देखिए इसको आगा दी प्रस्टिश ओल आवाएंगे ग्रहुजा कि अब टॉट प्रहुजा अब टॉट दॉट प्रहुजा था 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 इन दिखे माई इस टे से किन इस टीश वे अब टॉट रहने वाल है यह हमारा सेकें स्टिच कंप्रेट होगे सेकें स्टिच लिए क्या है क्योंकि सफाई फिनिशिंग आजएगी सफाई यह नेक बन के तैयार है और डिजाइन से रिजुटेट कोई भी सुझाओ कमेट बॉक्स में ज़रू दें अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प् झाल